तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लाए हैं दही भल्ले की रेसिपी। अगर आप दही भल्ले बनाना चाहते हैं और वो भी बिना तेल में बनाना चाहते हैं और नरम भी, मुलायम भी, सॉफ्ट भी और चटपटी भी, तो आप लोग सही वीडियो पे आए हैं। आप इस वीडियो को पूरा देखिए। और इसमें दही भल्ले हमने बिना तेल से बनाया है, वो भी बहुत ही नरम और चटपटा। तो फ्रेंड्स, आप लोगों का मैं स्वागत करती हूँ और चलिए मैं बनाती हूँ। तो सबसे पहले हमने लेंगे दाल। तो यह है मूंग की दाल और उड़द की दाल, दोनों की क्वांटिटी बराबर होनी चाहिए। और जो हमने उड़द की दाल ली है वो छिलके वाली है। तो छिलके वाली दाल को हमने रात भर भिगो दिया था और मूंग की दाल को भी रात भर भिगो दिया था और दोनों की क्वांटिटी सेम होनी चाहिए। भिगो करके रखा था और अच्छे से मैंने साफ करके धुल लिया है। और इसके बाद चलिए बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग चाहें दाल को एक ही में भिगो कर रख सकते हैं, लेकिन हमको दिखाना था आप लोगों को, तो इसीलिए हमने अलग अलग भिगोया। इसके बाद एक मिक्सी जार लेंगे और इस मिक्सी जार में दोनों दाल को इसमें हम डाल देंगे। तो आप लोग देख पा रहे हैं दोनों दाल को इसी में हमने डाल दिया है। और फ्रेंड्स, इस दाल में जाएगा एक पिंच खाने वाला सोडा। खाने वाले सोडा आप लोग ज़रूर इस्तेमाल कर, अगर खाने वाला सोडा ना हो, अगर इनो हो तो इनो भी आधे चम्मच इसमें डाल सकते हैं। अब इसके बाद इसको हम पीस लेंगे और पीस करके एक फाइन पेस्ट तैयार करेंगे, एकदम बारीक। इसमें बिल्कुल भी हमने पानी का इस्तेमाल नहीं किया है, जो भिगे हुए दाल थे उसी तरह से हमने पीस लिया है। तो आप लोग देख पा रहे हैं ये बढ़िया फाइन पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। अब इसके बाद इसको दूसरे बाउल में निकाल लेंगे। तो आप लोग देख पा रहे हैं दूसरे बर्तन में हम निकाल ले रहे हैं इसको। तो हमने निकाल लिया है। अब इसके बाद इसको हम फेंटेंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें फेंटने का ही तरीका बहुत सही होना चाहिए। तो देखिए इस तरह से घुमाएंगे, डायरेक्शन जो होगा इसको एक ही डायरेक्शन में घुमा करके मतलब फेंटना है, इसको दोनों डायरेक्शन में नहीं घुमाएंगे। और एक डायरेक्शन में घुमाएंगे तो एकदम सॉफ्ट होंगे और एकदम स्मूथ भी हो जाएंगे। अभी आप लोग देखिएगा इसको हम इतना अच्छा फेंट देंगे, इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और एकदम हल्का हो जाएगा। जब आप फेंट लेंगे ना तो एकदम मालूम होगा कि एकदम हल्का हो गया है और आपको लगेगा तैयार हो गया है, एकदम मतलब हाथ भी एकदम हल्का लगेगा चलने। और एक तरीका अभी और दिखा दे रहे हैं, पानी लीजिए, उस पानी में इस बैटर को डाल दीजिए। देखिए मैं पानी में जो बैटर है ना डाल दिए हैं। अभी देखिएगा, हाँ देखिए इसके बाद ऊपर उठ गया है, यानी एकदम बढ़िया तैयार। एक बार अभी आप लोगों को और दिखा दे रहे हैं कि मतलब जब फूलने का दो तरीका होता है, अगर ऊपर मतलब उठ जा रहा है तो वो सही है। देखिए ये नीचे नहीं बैठा है, यानी कटोरी के नीचे नहीं बैठना चाहिए। होता है ना नीचे बैठ जाता है उसके बाद ऊपर आता है पानी का, तो ऐसा नहीं चाहिए। तुरंत डालिए और कटोरी के नीचे न जाए, पानी के ऊपर ही तैरने लगे। ऐसा हमको बेटर तैयार करना है। तो हमारा बेटर एकदम उसी तरह हुआ है, तो आप लोग उसी तरह बेटर तैयार कीजिएगा। अब इसके बाद देखिए हम लिए हैं इडली मेकर। इडली मेकर लिए हैं, इसमें हम थोड़े-थोड़े ऑयल डाल देंगे और ऑयल डाल करके इसको अच्छे से मतलब पूरा फैला देंगे, जिससे इसमें चिपके ना। वैसे तो चिपकेगा नहीं, लेकिन फिर भी हम इस पर लगा देंगे ऑयल। थोड़ा सा लगाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, थोड़ा सा लगाएंगे तो बढ़िया से निकल भी जाएगा। और वैसे तो निकल जाना चाहिए, लेकिन फिर भी हम तेल लगा देंगे इसमें। अब देखिए आप लोग ऑयल लगा करके हमने रख लिया है। अब जो बेटर हमने तैयार किया है, अब इसमें थोड़े से कुछ नमक डाल देते हैं। नमक थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि बाद में इसमें भी डालना है हमको नमक। थोड़ा सा नमक डाल देंगे और हरी मिर्च डाल देंगे। दो हरी मिर्च को मैंने बारीक काट लिया है और धनिया की पत्ती डाल देंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट इससे आता है, आप लोग डाल के ज़रूर देखिएगा। अब इसको इसमें फेंट लेते हैं, यानी इससे अच्छे मिला लेते हैं फ्रेंड्स। तो आप लोग देख पा रहे हैं हम अच्छे से इसको मिला ले रहे हैं। आप लोग देखेंगे ये बिना तेल में कितना अच्छा होता है, आप लोग ज़रूर बना के देखिएगा। तो देखिए हमारा बैटर बढ़िया से तैयार हो गया है। अब इडली मेकर लेते हैं, इसमें हम डाल देते हैं इसको। तो एक एक चम्मच में छोटा चम्मच ली हूँ, एक ही चम्मच डालती हूँ, क्योंकि अभी जब ये पकेगा तो इसकी जो मात्रा है बढ़ जाएगी, यानी दुगना हो जाएगा ये। इसीलिए ये फूलेगी अभी, तो इसीलिए इसमें हम डाल देते हैं। एक एक चम्मच डालेंगे। तो इसी तरह सभी खानों में हमने डाल दिया है। अगर फ्रेंड्स आप लोगों के पास इडली मेकर नहीं है या उसमें नहीं बनाना चाहते हैं तो आप लोगों के पास कटोरी होगी, छोटी-छोटी जो कटोरी होती है, अगर वो हो उससे भी ये बन सकता है। तो अभी उसमें भी हम बना कर दिखा दे रहे हैं। तो देखिए इसमें हमने डाल दिया है, थोड़ा इसको टैप कर देंगे। टैप करने से होगा जो बेटर है ना पूरे खाने में ही भर जाएगा। इसी तरह देखिए हमने टैप कर देना है और टैप करने से पूरे खाने में भर जाएगा, एक बराबर मतलब उसकी लेयर जो होगी बराबर हो जाएगी। तो आप लोग देख पा रहे हैं अच्छे से बराबर हो गया है। अब इसको हम सेट कर लेते हैं। इससे होगा कि एक ही बार में तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। कटोरी में भी बढ़िया बनता है। लेकिन देखिए अब इसको मैंने तैयार कर लिया। अब हमने पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। तो देखिए अभी थोड़ा बहुत हमने और टैप बहुत इधर उधर है तो पूरा अच्छे से मिल जाएगा, हो जाएगा। तब चलते हैं, पानी इधर हमने गर्म करने के लिए रख दिया था, अब इसमें हम रख देते हैं।
अब ढक्कन से ढक देंगे। और फ्रेंड्स, इसके बाद इसको कम से कम 10 से 15 मिनट ऐसे छोड़ देंगे, अच्छे से पकने देंगे। अब जब कटोरी लिए हैं, अब कटोरी में भी जो बैटर है उसमें डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें हम ऑयल नहीं लगाए हैं, क्योंकि हमको देखना है कि बिना ऑयल का भी निकल जाता है कि नहीं, इसीलिए हमने ऑयल नहीं लगाया है। तो ये तीन कटोरी में ही हो रहा है, बैटर इतना ही था तो इतना ही हुआ है। तो तीन कटोरी में हम बनाकर देख लेते हैं। तो इसको भी ऐसे टैप कर देंगे जिससे कि जो कटोरी का जो निचला वाला हिस्सा है उसमें पूरा अच्छे से फिल हो जाए। तो ऐसे ही करके देखिए। अब इसको भी पानी गर्म करने के लिए रखे हैं और उसमें जाली वाला एक बर्तन रख देंगे या जाली वाला प्लेट होता है उसको भी आप रख सकते हैं और उसमें इस तरह से हम रख देंगे। देखिए हमने रख दिया। अब इसको भी ढक देंगे। पंद्रह मिनट इसको भी छोड़ना है, पंद्रह मिनट में ये भी पकेगा। तो इधर पक रहे हैं। अब इधर हमने दही लिया हुआ है, फ्रेश दही है, तो इसको थोड़ा अच्छे से फेंटना है। तो इसको हम फेंट करके साइड में रख देंगे। तो देख पा रहे हैं अच्छे से हमने फेंट दिया। अब बिल्कुल भी इसमें देखिए गुठलियाँ लम्स कुछ भी नहीं है, अच्छा सा बैटर तैयार हो गया है दही का। अब इसको भी हम साइड में रख देते हैं। तो फ्रेंड्स पंद्रह अब इसको हम देख लेते हैं। हमको लग रहा है ये पक गया है, तो थोड़ा चेक भी कर लेते हैं। गैस तो हमने बंद कर दिया, लेकिन चेक करने का एक तरीका है, एक कांटे वाला चम्मच ले लेंगे, चाहे कोई भी चम्मच ले लेंगे, ऐसे इस तरह से देख लेंगे। तो अगर चम्मच में लगता नहीं है तो यानी ये तैयार हो गया है। तो देखिए कितना अच्छा ये बन के तैयार हुआ है, एकदम सॉफ्ट लग रहा है। तो अभी थोड़ा गर्म है, तुरंत नहीं निकालेंगे। मतलब जो बनाए हैं बड़ा भल्ले जो बनाए हैं उसको निकालेंगे नहीं, अभी थोड़ा ठंडा होने के बाद निकालेंगे। अब ठंडा थोड़ा सा हो गया, अब इसको हम निकालेंगे। तो देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ। आप लोग खुद देखिए कि इसका जो मतलब जो हमने बटर रखा था इसका दुगना हुआ है। देखिए फूल गया है, सारे जो बड़े हैं फूल करके तैयार हो गए हैं। इधर एक कटोरी वाला भी हम दिखाते रहे हैं, इसमें मैंने ऑयल नहीं लगाया था। तो देखिए फिर भी ऑयल नहीं लगा, देखिए निकल गया, थोड़ा बहुत चिपका हुआ है, थोड़ा तो फिर निकल गया अच्छे से, और फूला भी है देखिए। तो आप लोग देख पा रहे हैं ना, इससे भी बन जाएगा। अब इधर इन सबको देख लेते हैं, जो इडली मेकर इसमें से भी निकाल लेते हैं। तो आप लोग देख पा रहे हैं कितने अच्छे से निकल जा रहा है। वाह, वैसे ही खाने में मज़ा आ रहा है। मेरी बेटी तो वैसे ही मांग मांग के खा रही है।
अरे वैसे इसको दे दिए थे खाने के लिए, इतना अच्छा ही लग रहा था खाने में। चटनी से खाइए, वैसे ही बहुत मस्त लग रहा है। अब इसके बाद देखिए हमने इसको रख दिया है। अब इधर पानी लिए हैं बाउल में और इस पानी में इसको हम डाल देंगे। अब पानी में डालने के बाद फ्रेंड्स इसको हम 10 मिनट के लिए छोड़ दिए थे। अब 10 मिनट के बाद फिर इसका जो पानी है निचोड़ लेते हैं। तो पानी हमने निचोड़ लिया है और इसको हम एक प्लेट में रख देते हैं। तो आप लोग देख पा रहे हैं कितना अच्छा ये हमारा बड़ा तैयार हो गया है। तो अब इसको दही भल्ले का रूप हमको देने के लिए अब इसमें डालेंगे ऊपर से दही। तो आप लोग देख पा रहे हैं मेरी दही बहुत ही गाढ़ी है। थोड़ा सा अगर हम पानी डालकर फेंट लेंगे तो तो बहुत बढ़िया हो जाएगा, लेकिन गाढ़ी दही है तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने फेंट लिया अच्छे से, पानी इसमें बिल्कुल नहीं डाला है। हमने पूरे दही पूरा अच्छे से फैला लिया है सभी में। अब इसके बाद डाल दिए हैं काली मिर्च का पाउडर, पूरे अच्छे से फेंट देंगे। और इसके बाद इसमें डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर है फ्रेंड्स, तीखापन के लिए डाल दिए हैं। अब इसके बाद डाले हैं भुना हुआ जीरा पाउडर। तो जीरा को हमने घर पे ही भून करके पीस लिया है और घर पे ही हमने तैयार करके रखा हुआ है। तो जीरा पाउडर भी हमने इसमें डाल दिया है। अब इसके बाद इसमें हम डाल दिए हैं काला नमक। तो नमक थोड़ा इस हिसाब से डालना है क्योंकि हमने नमक जो है बड़े में डाला था। तो इसके बाद हमने डाल दिया चाट मसाला। फ्रेंड्स हम दिखा नहीं, दिखाए नहीं है, लेकिन चाट मसाला भी इसमें डालना है, मैं डाली हूँ। और चाट मसाला इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही डालना है। अब देखिए हमारा बड़ा बढ़िया से बन के तैयार हो गया है। अब इसको मैं काट के दिखा दे रही हूँ। देखिए आप लोग कितना अच्छा है बन के तैयार हुआ, एकदम सॉफ्ट, खाने में तो मज़ा आ गया। फ्रेंड्स आप इस दही बड़े को बिना तेल में तले ही dahibhalla recipe आप बना करके घर पे सर्व कीजिए। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी।